नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्णा चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. ग्रंथ श्रीमद् भगवद गीता की जय, श्रील प्रभुपाद की जय। हरे कृष्णा। तो आज हमारी चर्चा का विषय है हम वास्तव में कितने सच्चे भक्त हैं। सो हम इस बात पर चर्चा करने वाले हैं कि हम भक्ति तो करते हैं, इसके नियमों का पालन करते हैं, विधि विधानों का पालन करते हैं, जैसे आरती करना, भोग लगाना, जप करना, प्रसाद ग्रहण करना, श्रवणम करना, गीता पाठ करना, ये सब चीजें। पर क्या ये सारे नियम पालन करना ही भक्ति है, या इसके परे और भी कुछ ऐसा है जो एक भक्त को अपने जीवन में अपनाना चाहिए और ये हमारी परीक्षा है? सो आज हम इस पर चर्चा करेंगे कि हमारी भक्ति की वास्तविक परीक्षा क्या है। तो इस परीक्षा के लिए हम दो पहलू देखेंगे। एक है अनुकूल, जो भक्ति के लिए अनुकूल है, हमने वो स्वीकार किया है या नहीं। दूसरा, भक्ति के लिए जो प्रतिकूल है, हमने उसका वर्जन किया है या नहीं। सो हम एक कहते हैं ब्रीफ में, संक्षिप्त में इन सब चीजों के ऊपर आज चर्चा करने वाले हैं। ये तो बहुत विस्तृत विषय है और आचार्यों ने इसके ऊपर बहुत सारा, मतलब बहुत ज्ञान दिया है, बहुत सारा वर्णन दिया है, पर हम थोड़ा सा ब्रीफ में आज हमारे प्रैक्टिकल लाइफ में क्या-क्या एप्लीकेबल है ये सब देखेंगे। तो सबसे पहले हम अनुकूल चीजों पर चर्चा करेंगे। पहला पॉइंट आता है अनुकूल में, ठीक है। अनुकूल में तीन है, प्रतिकूल में तीन है। सबसे पहला पॉइंट आता है निष्ठा। ये हमारे भक्ति की एक परीक्षा होती है। क्या है ये परीक्षा? कि हमारी भगवान में कितनी निष्ठा है। ये निष्ठा को दो भागों में विभाजित किया जाता है। निष्ठा का मतलब क्या होता है? बेसिकली भरोसा, भगवान पर भरोसा रखना। पहला कहलाता है श्रद्धा, दूसरा कहलाता है निष्ठा। अब श्रद्धा और निष्ठा में क्या अंतर है? श्रद्धा का मतलब है एकदम प्रारंभिक कोमल भरोसा है भगवान पर, मतलब सब कुछ अच्छा चल रहा है, बस भगवान की कृपा है, भगवान का दिया हुआ है, हम प्रसन्न हैं, है ना, ऐसा भगवान पे भरोसा है कि भगवान ने। लेकिन <clears throat> sorry, लेकिन जैसे ही विपरीत परिस्थिति आती है, दुखद परिस्थिति आती है, तब भगवान ने ऐसा क्यों किया हमारे साथ? हम मुसीबत में तो भगवान कहाँ थे? भगवान ने हमको अकेला छोड़ दिया मुसीबत में। इसका मतलब भगवान पर से भरोसा टूट गया। इसको बोलते हैं श्रद्धा। कोमल है, अच्छा चलेगा सब तो खुश रहेंगे, बुरा चलेगा तो उदास हो जाएंगे। लेकिन निष्ठा जो है ये एकदम सुदृढ़ होती है। इसका क्या मतलब है? चाहे अच्छी परिस्थिति हो चाहे बुरी परिस्थिति हो, अच्छा है भगवान ने दिया है भक्ति करो, बुरा है भगवान ने दिया है भक्ति करो, सब भगवान का आशीर्वाद है, राइट। और भगवान पे भरोसा रखना कि भगवान के कंट्रोल में सब कुछ है। तो अब इस निष्ठा में तीन, हम तीन पहलू देखेंगे इसके। पहला नंबर वन, नंबर वन क्या है? रक्षयति इति विश्वासो, कृष्ण की रक्षा पर निर्भर करना। ये 18.66 में श्रील प्रभुपाद इसको समझाते हैं तात्पर्य में। रक्षयति इति विश्वासो, ये विश्वास रखना कि कृष्ण मेरी रक्षा करेंगे। तो मैं जस्ट पढ़ता हूं, मनुष्य को विश्वास होना चाहिए कि कृष्ण समस्त परिस्थितियों में उसकी कठिनाइयों से, सभी कठिनाइयों से रक्षा करेंगे। तो यहां पर लिखा है समस्त परिस्थितियों में सभी कठिनाइयों से रक्षा, ऐसा विश्वास होना, ये कहलाता है निष्ठा। चाहे अच्छी परिस्थिति हो कृष्ण है, बुरी परिस्थिति हो कृष्ण है, वो सभी परिस्थितियों में मेरी रक्षा करेंगे। करेक्ट। तो इसको बोलते हैं निष्ठा होना भगवान में। हम अपनी ड्यूटी करेंगे, मान लीजिए तबीयत खराब हो गई, कोई लॉन्ग टर्म डिजीज भी है, ड्यूटी क्या है? दवाई लेना। लेकिन हमारा भरोसा दवाई पर नहीं है, हमारा भरोसा कृष्ण पर है। ये दवाई ठीक नहीं कर सकती, कृष्ण की मंजूरी वो ठीक कर सकती है। अगर कृष्ण इस दवाई में इतनी शक्ति डालेंगे कि ये दवाई मुझे ठीक करे तो मैं ठीक होऊंगा। तो मेरी रक्षा इस दवाई के ऊपर नहीं, कृष्ण के ऊपर है। माध्यम के रूप में, निमित्त के रूप में मैंने इस दवाई को लिया है, राइट। सो कोई कठिन परिस्थिति आ जाती है कभी जीवन में तो लोग बोलते हैं ये देवता का व्रत कर लो, ऐसा अनुष्ठान कर लो, you know मंगलवार का व्रत करो, पीली वस्तु का दान दो, बिना नमक की वस्तु का सेवन करो, ऐसे बहुत सारी चीजें लोग बताते हैं, ठीक है, आपने भी सुना होगा। नहीं, हम पहले तो भक्त को कुछ नहीं चाहिए, रक्षा चाहिए तो भी कृष्ण से ही मांगेंगे और किसी से नहीं मांगेंगे। ये होता है भक्त का भाव, इसको बोलते हैं निष्ठा। दूसरा होता है पालन करता, कृष्ण हमारे पालन करता है।
तो इसका अभी देखिए आगे 18.66 में ये भी बताते हैं प्रभुपाद, इसके विषय में सोचने की कोई आवश्यकता नहीं कि जीवन निर्वाह कैसे होगा, कृष्ण इसको संभालेंगे। राइट? मनुष्य को चाहिए कि वह अपने आप को निस्सहाय माने और अपने जीवन की प्रगति के लिए कृष्ण को ही अवलंब समझे। तो एक भक्त कौन होता है? जो भगवान से कुछ नहीं मांगता। प्रभुपाद ने हमें एक ही चीज सिखाई है, क्या मांगना है कृष्ण से? हे कृष्ण, हे कृष्ण की अंतरंगा शक्ति हरे या हरा, कृपया मुझे अपनी सेवा में लगाइए। भक्त भगवान से सिर्फ ये बोलता है, ये मांगता है, मुझे आपकी सेवा का अवसर दीजिए, मुझे आपकी सेवा में लगाए रखिए। कोई भौतिक वस्तु नहीं मांगता। लेकिन कभी ऐसी परिस्थिति आ गई जहां हमारे लिए असहनीय हो गया है और हमको कुछ मांगना है, तो हम किसी देवता से, किसी क्या कहते हैं यक्ष, असुर या किसी तंत्र विद्या से नहीं, हम कृष्ण से ही मांगेंगे और कृष्ण देंगे। कृष्ण बोलते हैं ना, योगक्षेमम वहां में हम, जो आवश्यकता है मैं पूरी करूंगा और जो कुछ है उसको मैं संभाल के रखूंगा। सो भक्त और कहीं नहीं जाएगा कृष्ण के अलावा। सो कृष्ण, ये इसको बोलते हैं निष्ठा। सो ये ये सारी चीजें जो हैं, हम जो विधि विधान करते हैं उसके परे हमारी भावना दिखाता है कृष्ण के प्रति। तीसरा, धैर्य। ये धैर्य क्या है? निष्ठा का एक अंग है धैर्य। ये उपदेश अमृत में बताते हैं, भगवान के जो समय है, यानी जब भगवान, समय का मतलब जब भगवान अनुकूल समझे तब देंगे, तब तक धैर्य रखना, उस समय तक एकदम धैर्यवान होके, अधीर नहीं होना है, धीरता से उसकी प्रतीक्षा करना। आपको एक एग्जाम्पल देता हूं समझने के लिए। ऐसे आठवीं नौवीं के बच्चे होते हैं, जैसे वो बारह तेरह साल के हो जाते हैं तो उनको है ना कि वो होता है, क्या कहते हैं, उत्साह होता है अपने पिताजी की स्कूटर घुमाने का। सो स्कूटर लेंगे, मोहल्ले में जाएंगे, पिताजी मना करते हैं, सो पिताजी चाबी नहीं देते। ये लोग क्या करते हैं, फ्रिज के ऊपर चाबी रखी है, अब पिताजी गए घूमने टहलने या कहीं बाहर गए हैं, तो चुपचाप चाबी लेंगे, मोहल्ले में स्कूटर का एक राउंड लगा के आ जाएंगे। अब पिताजी क्या बोलते हैं, नहीं नहीं जाना है, जब तुम सत्रह साल के अठारह साल के हो गए तब दूंगा। क्यों? पिताजी गाड़ी चलाने से मना नहीं कर रहे, पिताजी उसे गाड़ी चलाने से मना नहीं कर रहे, लेकिन बोल रहे धैर्य रखो, जब तुम इतने सक्षम हो जाओगे कि तुम इसको हैंडल कर सको, इसको संभाल सको, तब मैं ये दूंगा। अब वो बच्चा उतावला है, उतावलेपन में बोलेगा नहीं मुझे अभी चाहिए, अभी चाहिए, मेरे से नहीं रहा जाता, <clears throat> मैं बेचैन हो गया हूं। तो ये उसका उतावलापन है, उसको पिताजी के निर्णय पर, पिताजी की टाइमिंग पर भरोसा नहीं है। लेकिन पिताजी को पता है जब मैं इसको दूंगा तब ये संभाल पाएगा, ना तो ये ठोकर मारेगा किसी को, ना खुद को चोट लगाएगा, ना स्कूटर को चोट लगाएगा, ना किसी व्यक्ति को चोट लगाएगा, सब कुछ सुरक्षित रहेगा।
तो भक्त को ये भरोसा होता है भगवान पर। क्या भरोसा होता है? कि भगवान ने मेरे लिए जो सोच के रखा है, जब सोच के रखा है, वो बेस्ट है। तो हमको ये, इसको बोलते हैं भगवान पर भरोसा, इसको बोलते हैं भक्त। नहीं तो भगवान क्यों नहीं दे रहे, क्यों नहीं दे रहे? अरे अभी देंगे और आप और मुसीबत में पड़ गए तो। पहले बच्चा मायूस है, स्कूटर नहीं मिल रहा, पिताजी ने स्कूटर दे दी, ले बेटा बारह साल का बच्चा स्कूटर घुमा, ठोकर लग गई, डबल मायूस हो गया। क्यों? हाथ टूट गया, पाँव टूट गया, नुकसान और हो गया पैसे का, किसी को, किसी के ऊपर चला दी स्कूटर, मर गया और केस हो जाएगा, राइट। तो छोटी मायूसी अच्छी कि बड़ी मायूसी अच्छी, ये दिखाता है हमारा भगवान में भरोसा, ये दिखाता है हम कितने निष्ठावान हैं भगवान में। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। निष्ठा के बाद आता है कृष्ण के प्रति आकर्षण। अब कभी-कभी हमको लगता है I love Krishna so much, हम वास्तव में सच्चे भक्त हैं कृष्ण के, वास्तव में इतना प्यार है कृष्ण से, I love Krishna so much. नहीं, अब देखिए I love Krishna so much के पहले हमें अपनी वर्तमान स्थिति, अपनी वास्तविक स्थिति समझनी चाहिए। पहली, पहली चीज क्या है इसको समझने के लिए, पहली चीज है हम कितने भौतिकता से विरक्त हैं, करेक्ट। सो भौतिक विरक्ति ये हम में कितनी है, ये हमको कहाँ मिलती है? ग्यारह पॉइंट चौपन में मिलती है। बहुत फेमस श्लोक है, ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा न शोचति न कांक्षति। सो ये भौतिक विरक्ति हम कैसे समझ सकते हैं? जिससे कृष्ण के प्रति सच में आकर्षण होता है ना, उसको फिर संसार की कोई भी वस्तु, भौतिक वस्तु, भौतिक परिस्थिति, भौतिक लोग डिस्टर्ब नहीं कर सकते। अरे कभी-कभी हम सोचते हैं चलिए कोई भौतिक विषय वस्तु के पीछे लालच ना हो तो भी ऐसा सोचते हैं एक बार मेरी सिचुएशन अच्छी हो जाए फिर मैं अच्छे से भक्ति करूं। मतलब हमारा आकर्षण सिचुएशन के लिए है, कृष्ण के लिए नहीं है। कृष्ण के लिए आकर्षण होता तो हम क्या सोचते, जो भी परिस्थिति है मुझे कृष्ण के इसमें लगे रहना, कृष्ण की सेवा में लगे रहना। तो कृष्ण के प्रति आकर्षण मतलब मन में कृष्ण को बसाए रखना, समझे? मन में कृष्ण को बसाए रखना। जब हमें भौतिक आसक्ति होती है, मुझे कोई चीज चाहिए, नहीं मिल रही, तो बहुत आकांक्षा होगी उसके लिए, ये मिल जाए तो अच्छा, ये मिल जाए तो अच्छा, you know I will be satisfied, I will be happy. तो इसका मतलब हमने अपने मन में कृष्ण को हटा के उस वस्तु को लगा दिया। अगर सच में कृष्ण के प्रति आकर्षण होता तो कृष्ण के बदले कोई और घुस ही नहीं सकता था उसमें। लेकिन अभी भौतिक वस्तु घुस गई, भौतिक लोग घुस गए, भौतिक परिस्थितियां घुस गई, इनके पीछे हमारी लालसा घुस गई। इसका मतलब हमें अभी कृष्ण से पूरा आकर्षण नहीं है। हम ऊपर ऊपर से बोल सकते हैं I love Krishna, लेकिन अंदर से एक्चुअली ऐसा नहीं है। जो कृष्ण से प्यार करता है फिर उसके मन में कृष्ण के अलावा और कोई बस ही नहीं सकता।
राइट। सो भौतिक विरक्ति में दो चीजें आती हैं, एक जो हमें नहीं मिली उसके प्रति लालसा और उसके बारे में विचार और व्याकुल हो जाना, नहीं मिली और मैं व्याकुल हो गया। दूसरी, हमारे हाथ से कोई वस्तु चली गई, उसके पीछे उदास हो जाना, मायूस हो जाना, ओ ये वस्तु चली गई, अब इसके बिना मेरा क्या होगा, कैसे होगा। कोई व्यक्ति चला गया जीवन से, उसके बिना क्या होगा, कैसे होगा। कोई परिस्थिति बदल गई, पहले कितना अच्छा था, आराम से भक्ति हो रही थी, अब सिचुएशन अच्छी नहीं है, अब आराम से भक्ति नहीं हो रही। ये सारी चीजें जब हमें मायूस करती हैं, व्याकुल करती है, इसका मतलब हमारा अपने प्रति, अपने सुख सुविधा के प्रति आकर्षण है, कृष्ण के प्रति आकर्षण कम है। राइट? पहला। दूसरा, अब इसी का दूसरा पहलू आता है। दूसरा पहलू क्या है? हम किस विचार में आनंद लेते हैं, किस विचार में हमको आनंद मिलता है, ये आता है 10.9 में। ये भगवान बताते हैं, ये गीता का जो चतुर्श्लोकी गीता है उसका एक श्लोक है, मच्चित्ता मदगत प्राणा बोधयंत परस्परम कथयन्तश्च माम नित्यम तुष्यन्ति च रमन्ति च। मेरे शुद्ध भक्तों के विचार मुझ में वास करते हैं। मतलब शुद्ध भक्त जो होते हैं सदैव भगवान के चिंतन में लगे रहते हैं, ठीक है। दूसरी चीजों की चिंता उनको नहीं होती, बॉदर नहीं करते, जो करना है करो, आगे बढ़ो। किसी चीज के प्रति चिंता करके व्याकुल होना ये नहीं, ठीक है। दूसरा, उनके जीवन मेरी सेवा में अर्पित रहते हैं और वे एक दूसरे को ज्ञान प्रदान करते तथा मेरे विषय में बातें करते हुए परम संतोष तथा आनंद का अनुभव करते हैं। तो इनका आनंद किसमें है भक्त का? कृष्ण की चर्चा में। अब मेरे मन की जैसी परिस्थिति मिल गई, अब मैं आनंदित हो गई, इसमें आनंद नहीं है। आज ये परिस्थिति है, कल नहीं रहेगी। आज खराब परिस्थिति है, कल नहीं रहेगी। आज अच्छी परिस्थिति है, कल नहीं रहेगी। दिस टू शैल पास। ये भी, ये, ये परिस्थिति भी गुजर जाएगी। आज कोई मेरे जीवन में है, कल नहीं रहेगा, लोग भी गुजर जाएंगे, इजंट इट? आज कोई वस्तु है, कल नहीं रहेगी, वो भी गुजर जाएगा। हमारा आनंद इन सब में नहीं है कि अब मेरे, अब मेरे मन का हो गया, अब सब ठीक हो गया। हमारा आनंद किसमें है? कि हम कृष्ण की कथा में लगे हैं, कृष्ण के चिंतन में लगे हैं। तो ये है वो परीक्षा हमारी। फिर एक और बहुत फेमस सुना होगा आपने, कैसे संभव है, ये कैसे कर पाते हैं, कैसे कर सकते हैं? आपने ऐसे कहावत सुनी होगी, मन में राम हाथ में काम। यानी मन में राम को बसाया है और हाथ में काम को लिया है, अपने कर्तव्य को लिया है। गीता में भी आता है, एक श्लोक है जो इसको, इसको सम, संबोधित करता है, इस कहावत को, जो भी बोलते हैं इसको।
हम आप लोग गेस कर रहे होंगे तो बहुत अच्छी बात है, मैं बताता हूं। 8.7 माम अनुस्मर, भगवान कृष्ण बोलते हैं मेरा स्मरण करो और युद्ध च। सो मन में कृष्ण और हाथ में काम, ठीक है, यानी युद्ध। सो मन में राम यानी मन में कृष्ण बसा लिए और हाथ में काम यानी हाथ में धनुष बाण ले लिया अर्जुन। तो ये कैसे समझा जाए कि कृष्ण के प्रति आकर्षण है हमें? मन में राम हाथ में काम कैसे आएगा? इसका अभ्यास करना होगा। अब इसको एक एग्जाम्पल से समझाएं हमारे आकर्षण की परीक्षा। कभी कभी क्या होता है, हम काम में इतने लग जाते हैं, थोड़ा काम पे फोकस करते हैं, थोड़ा काम पर फोकस करते हैं, बाद में आराम से बैठ के चिंतन करेंगे कृष्ण का। लेकिन श्री रूप गोस्वामी एक उदाहरण देते हैं, बहुत ही सटीक उदाहरण देते हैं। क्या उदाहरण है? ये एक स्त्री है, ठीक है। अब इस स्त्री का, ये शादीशुदा स्त्री है, इसका एक पति है, ये स्त्री का पति हो गया। साथ ही साथ इस स्त्री का एक प्रेमी भी है, ये हो गया स्त्री का प्रेमी। अब श्री रूप गोस्वामी बताते हैं कि जब एक स्त्री, शादीशुदा स्त्री है, उसका एक प्रेमी है, तो पति के प्रति क्या होगा? उसकी ड्यूटी होगी, उसका कर्तव्य होगा, हाथ में काम, लेकिन मन में, अब आप समझे, आकर्षण जो है यानी मन में, वो कहाँ होगा? प्रेमी के प्रति होगा। तो ये घर का काम बहुत अच्छे से करेगी, पति की देखभाल बहुत अच्छे से करेगी। से ऑफिस से पति आए, काम से वापस आए, उनका बैग ले लेना, उनका ब्रीफकेस लेना, उनको बिठाना, बैठिए ठंडा पानी पीजिए, थोड़ी हवा कर दूं, करेक्ट, खाने में क्या बनाऊं, राजमा चावल बना दूं, एकदम अच्छा टेस्टी खाना, हमेशा उनके you know ये कहते हैं, सेवा में तत्पर रहना, आ, घर एकदम चकाचक घर रखा है, बर्तन एकदम टिप टॉप शाइनिंग बर्तन मांजे हैं, पूरे घर के काम में पति के ध्यान सेवा में, पति के जो भी आवश्यकता पूर्ति है उसमें एकदम लगन से हर काम करते हुए पति को पानी पिला रही है, मन में सोच रही है मेरे प्रेमी का एसएमएस कब आएगा, करेक्ट, पति को खाना परोस रही है, एक दिन है ना अपने प्रेमी को भी बना के खिलाऊंगी। तो काम हाथ चल रहा है पति के लिए, कर्तव्य चल रहे हैं पति के लिए, लेकिन आकर्षण है प्रेमी के लिए, और इसमें कोई परिश्रम नहीं करना पड़ता। वहां पर आकर्षण है, अपने आप 24 घंटे प्रेमी का ख्याल आता रहता है। इसी तरह अब इस सिचुएशन में हमको डालिए तो हम कहाँ आते हैं? ये पत्नी के स्थान पर आते हैं हम, करेक्ट, प्रेमी के स्थान पर आते हैं कृष्ण। और हमारे जो दुनियादारी, जो व्यवहारिक जीवन है, जितने भी हमारे बाकी के ड्यूटीज हैं, यू नो, व्यवहारिक जीवन के जो भी लोग हैं, व्यवहारिक जीवन में जो भी लोग हैं यहाँ पे आते हैं, ये लोग पति के स्थान। अब हम हमारे व्यवहारिक जीवन में लगन से काम करते रहेंगे, ठीक है, जो भी ड्यूटी है सब करेंगे, जिसकी भी आवश्यकता है सारी पूरी करेंगे। लेकिन वास्तव में कृष्ण से प्रेम है ना, तो सदैव कृष्ण का चिंतन करेंगे। हमें कृष्ण के चिंतन के लिए मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ती कि अब मेरे को बैठ के you know परिश्रम करके कृष्ण को याद करना पड़ रहा है। उस औरत को, स्त्री को अपने प्रेमी का चिंतन करने के लिए परिश्रम नहीं करना है, अपने आप वो ख्याल आ जाते हैं। हर काम में प्रेमी का ख्याल आता है। घूमने जाएगी, सिनेमा जाएगी, मैं अपने प्रेमी के साथ सिनेमा देख रही होती, पार्क जाएगी, कितना सुंदर पार्क है, यहाँ पे उसके साथ आना है, हर जगह, राइट। अब ऐसा नहीं है, हम काम में लगे हैं, दुनियादारी में लगे हैं तो ख्याल भूल जाते हैं, दुनियादारी के ख्याल आते हैं, दुनियादारी के ख्याल आते हैं तो परिश्रम कीजिए, कृष्ण को बिठाइए, अभ्यास कीजिए, कृष्ण को बिठाइए। ऐसा करते करते स्वाभाविक रूप से कृष्ण मन में बैठ जाएंगे। तो भक्ति सिर्फ आरती घुमाना नहीं है, कृष्ण का स्मरण करना, आरती के टाइम, माला के टाइम कृष्ण का स्मरण करना, गीता पढ़ते टाइम कृष्ण का स्मरण करना, राइट? यही नहीं होता अभी तो आरती भी कर रहे हैं तो चलता रहता है, ऐसा हो गया वैसा हो गया, माला करते हैं चलता रहता है, ऐसा हो गया वैसा हो गया, ये चाहिए वो चाहिए, ये नहीं है वो नहीं है, ऐसा बोल दिया उसने वो बोल दिया, ऐसा। पहले तो जो कृष्ण की सेवा कर रहे हैं वो प्रेमी के साथ है तो प्रेमी का ख्याल आएगा, पति के साथ है तो भी प्रेमी का ख्याल आएगा। जब हम कृष्ण की सेवा में लगे हैं कृष्ण का चिंतन करेंगे, जब हम संसारी सेवा में लगे हैं तो भी कृष्ण का ही चिंतन करेंगे। ये है हमारी भक्ति की परीक्षा, कितने सच्चे प्रेमी हैं हम कृष्ण के, राइट। आइए अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, वो है थर्ड पॉइंट है कृष्ण के लिए बलिदान। ठीक है, सो हम देख रहे हैं, हम हम देख रहे हैं हमारे कृष्ण प्रेम की परीक्षा कि हम कृष्ण प्रेम में कहां तक पहुंचे हैं आज। अब बलिदान, बलिदान में सबसे पहला सर्वोपरि उदाहरण आता है गोपियों का, करेक्ट। गोपियों को कृष्ण प्रेम में, कृष्ण के बलिदान में सर्वोपरि माना जाता है। चैतन्य महाप्रभु ने क्या कहा है गोपियों के भक्ति के लिए? रम्या काचित उपासना व्रज वधु वर्गेन या कल्पिता। इसका क्या मतलब होता है? रम्या, रम्या मतलब प्लीजिंग, सबसे रमणीय, सबसे प्लीजिंग मतलब आनंदमय सेवा किसने की है? भगवान की, गोपियों ने की है, करेक्ट। हम सब जानते हैं गोपियों को भक्ति के टॉप लेवल पर रखा गया है। भक्ति में टॉप मोस्ट कौन है, हाईएस्ट कौन है? गोपियां हैं।
तो लोगों को गलतफहमी होती है गोपियों को लेके। क्या गलतफहमी होती है? गोपियां हाईएस्ट भक्ति है, हाईएस्ट भक्त हैं, हाईएस्ट सेविका है, मतलब रासलीला की उन्होंने, हमको भी रासलीला करनी है, हम भी हाईएस्ट बन जाएंगे। नहीं, ये बहुत बड़ी भ्रांति है। गोपियों को हाईएस्ट डिवोटी, शिरोमणि, सर्वोपरि भक्त क्यों कहा गया है? क्योंकि उन्होंने कृष्ण के लिए बलिदान दिया। इसको चैतन्य महाप्रभु मतलब श्रीमद् चैतन्य चरितामृत में बहुत अच्छे समझाया गया है। क्यों चैतन्य महाप्रभु उनकी इतनी प्रशंसा करते हैं? लोक धर्म, वेद धर्म, देह धर्म कर्म, लज्जा धैर्य, देह सुख, आत्म सुख मर्म, दुस्त्यज आर्य पथ निज परिजन, स्वजन करे यत ताड़न भर्सन, सर्व त्याग करी करे कृष्णेर भजन, कृष्ण सुख हेतु करी प्रेम सेवन। इसका क्या मतलब है? ये गोपियों की महिमा है। गोपियों को टॉपमोस्ट क्यों कहा गया? वो रासलीला करती हैं इसलिए नहीं। टॉपमोस्ट क्यों कहा गया? उन्होंने कृष्ण के लिए सर्वस्व बलिदान दे दिया। क्या क्या बलिदान दिया? लोक धर्म। लोक धर्म का मतलब है सामाजिक नियम कानून होते हैं ना, हम समाज में रहते हैं तो समाज के कुछ नियम कानून होते हैं, इसको बोलते हैं लोक धर्म, सोशल नॉर्म्स। फिर वेद धर्म, वेदों में कुछ नियम कानून दिए हैं, इनका भी त्याग कर दिया। We don't care, वेद बोल रहे हैं ऐसा मत करो, रात को बारह बजे अकेली औरत घर से निकल के जंगल जा रही है किससे मिलने, स्टॉप it. वेद बोलते हैं ना ये सब नियम कानून है, नो we don't care. फिर देह धर्म, इस शरीर के प्रति कुछ यम नियम होते हैं, उन सब का पालन, we don't care. कर्म, अपनी ड्यूटीज त्याग दी, करेक्ट। जब भगवान ने मुरली बजाई रात को बारह बजे, कुछ गोपियां अपने हस्बैंड के साथ उन्हें भोजन खिला रही थी या उनके साथ लेटी हुई थी, कुछ अपने बच्चे को, नन्हे से बच्चे को दूध पिला रही थी, बच्चों की देखभाल कर रही थी, कुछ बुजुर्ग माता पिता की सेवा कर रही थी। जैसे ही मुरली बजी, सबने अपने लोक धर्म, वेद धर्म, देह धर्म, कर्म सब त्यागा और सीधा दौड़ पड़ी। अपनी लज्जा, अरे मेरा क्या होगा, सब लोग क्या बोलेंगे, ये लड़की भाग गई घर में, पति को पिता को छोड़ के भाग गई, मेरी कितनी बदनामी होगी, त्याग दिया। धैर्य, करेक्ट, ओ ये लोग रोक रहे हैं, सहन कर लो, सुन लो घर वालों की बात, सॉरी कृष्णा मैं नहीं आ सकती, त्याग दिया, करेक्ट। ऐसे ऐसा धैर्य, ऐसे सहनशीलता त्याग दी। देह सुख, अरे घर में आराम से बैठे हैं, बाहर कौन जाएगा शरद ऋतु की ठंड में, जंगल में इतना इतना खतरा है, सांप बिच्छू निकला है, तो अपने परवाह नहीं की, वो भी त्याग दिया, राइट। आत्मसुख त्याग दिया। फिर दुस्त्यज आर्यपथ निज परिजन, अपने रिश्तेदार जो होते हैं ना, उनको त्यागना बहुत कठिन होता है।
रिश्तेदारों ने क्या बोला, अगर तुमने ये दहलीज पार की, कृष्ण से मिलने गई, तो आज के बाद तुम हमारे लिए मर गई हो, ये दरवाजे तुम्हारे लिए हमेशा के लिए बंद हो गए हैं, इस घर में नो एंट्री। ओहो, मैं फैमिली के बिना कैसे रहूंगी? नो, त्याग दिया। कृष्ण बुला रहे हैं, जाएंगे। जिनको नहीं जाने को मिला, जबरदस्ती लाठी लेके खड़े थे उनके हस्बैंड्स, उनका रास्ता रोकने के लिए कि नहीं जाने देंगे, क्योंकि ग्वाले थे ना वो सब, तो लाठियां थी। उन्होंने अपने प्राण त्याग दिए, मर गई कृष्ण के वियोग में। इसको बोलते हैं कृष्ण प्रेम। फिर ये सब गई कृष्ण के पास फाइनली, ये सब त्याग के। स्वजन करे ये तो ताड़न भर्सना, अपने खुद के परिवार के लोगों ने उनको प्रताड़ित किया है, मारा पीटा है, बांध के रखा है, नहीं जाने देंगे, उनकी निंदा की है, आलोचना की है, सब कुछ किया है उनके साथ, लेकिन ये फिर भी गई, राइट। सर्व त्याग करी करे कृष्ण भजना, कृष्ण ने सेवा के लिए बुलाया है, हम जाएंगे। कृष्ण सुख हेतु करी प्रेम सेवना, कृष्ण के सुख के लिए ये सारे बलिदान देकर वो गई। कृष्ण ने क्या बोला, मैं रम्या काचित, मुझे तुम्हारी भक्ति बहुत पसंद है, क्यों? तुमने मेरे लिए बलिदान दिया है। कृष्ण ने नहीं बोला तुम रासलीला में कितना अच्छा नाचती हो, मैं खुश हो गया। कृष्ण ने क्या बोला, तुमने मेरे लिए बलिदान दिया है इसलिए मैं खुश हो गया हूं। कितने खुश हुए भगवान, कितने खुश हुए उनके बलिदान से। कृष्ण बोलते हैं गोपियों, तुम्हारा समर्पण, तुम्हारा बलिदान इतना उत्कृष्ट है कि मैं इसके बदले में तुमको कोई आशीर्वाद नहीं दे सकता। मेरे आशीर्वादों में उतने उतने लेवल के आशीर्वाद नहीं है मेरे पास जितने लेवल की तुम्हारी भक्ति है। भगवान ने कभी ये नहीं बोला कि तुमने अच्छा नाच किया, डांस किया मेरे साथ रासलीला में, मैं खुश हूँ। तुम्हारी भक्ति, तुम्हारा समर्पण, तुम्हारा बलिदान है जिसने मेरा दिल जीता है। वो डांस नहीं, वो डांस, रासलीला का डांस जो है, भगवान ने वरदान के रूप में तुम्हारी भक्ति से प्रसन्न होकर मैं तुम्हें वरदान देता हूं, चलो मेरे साथ, मैं तुमको रास का रमण कराऊंगा, इस रासलीला का अनुभव कराऊंगा। राइट। सो लोग गलत समझते हैं, लोग सोचते हैं कि रासलीला की गोपियों ने हम भी पीछे मोर के पंख चिपका देंगे और नाचेंगे भगवान के साथ। ये नहीं है गोपियों का बलिदान, ये नहीं है गोपियों की भक्ति जिसकी प्रशंसा चैतन्य महाप्रभु कर रहे हैं। वो प्रशंसा कर रहे हैं कृष्ण के लिए बलिदान देने की तैयारी। वो कितने तैयार थे कृष्ण के लिए बलिदान देने को, और भगवान कृष्ण ने इसकी स्तुति की कि तुम्हारी ये भक्ति देखकर मैं इतना भाव विभोर हो गया हूं, इस भक्ति का ऋण कैसे चुकाऊं, मेरे पास जवाब नहीं है। सो तुम अपनी भक्ति से प्रसन्न रहो, यही तुम्हारा रिवॉर्ड है। सो भगवान के साथ रासलीला जो है वो गोपियों को एज ए रिवॉर्ड मिली है। तो यह है बलिदान। सो गोपियों से हमें शिक्षा लेनी है तो ये शिक्षा लेनी है। अब हमारे लिए बलिदान क्या है? हमारे लिए बलिदान बहुत सिंपल है। हमें अपने मनोधर्म का बलिदान करना है, अपने व्यक्तिगत फीलिंग्स का बलिदान करना है, कृष्ण की फीलिंग्स को अपनाना है, कृष्ण के उपदेश को अपनाना है। करेक्ट। सो कृष्ण क्या बोलते हैं? मत कर्म कृन, मेरा कर्म करो, करेक्ट? ये कहाँ आता है? ग्यारह पॉइंट पचपन गीता का सार है। सो हमारे लिए बलिदान का मतलब है कृष्ण का कर्म। कैसे करना है? गुरु के उपदेश से, वैष्णवों के उपदेश से, जो आपको आपके स्पिरिचुअल गाइड्स है उनके मार्गदर्शन में। और दूसरा, हर सेवा के लिए तैयार रहना है। कभी भी सेवा में कृष्ण की सेवा है, कृष्ण सुख हेतु करी प्रेम सेवन। जो भी सेवा मिली कभी भेदभाव नहीं करना। ओ मुझे तो बाल्टी पोछा पकड़ा दिया और बाकी सबको बोला लड्डू बांटो जाके, ये क्या सेवा दे दी मेरे को। ये सेवा भी कृष्ण के सुख के लिए है। कृष्ण का मंदिर चमकाना कृष्ण की सेवा है। सो कृष्ण सुख हेतु करे प्रेम सेवना। अब उसको प्रेम से करना है, मुंह फुला के नहीं करना है। ये दिखाता है हम कितने सच्चे भक्त हैं। ओह मेरे को ये सेवा दे दी, मतलब जैसे ही हमारा मुंह फूल गया, हमें मायूसी आ गई, मतलब हम कृष्ण के भक्त नहीं है, हम अपनी इंद्रियों के, अपने मन के भक्त हैं। हम अपने मन को खुश करना चाहते हैं, कृष्ण को नहीं। लेकिन गोपियों ने क्या किया? कृष्ण सुख हेतु करी प्रेम सेवन। अब तीसरा पॉइंट इसमें आता है, वैराग्य। अब ये वैराग्य क्या होता है? वैराग्य का क्या मतलब है? वैराग्य का मतलब है त्यागने की तत्परता। करेक्ट? त्याग करने की, जो त्याग होता है ना, किसी भी वस्तु को त्यागने की तत्परता, हम कितने तत्पर हैं कोई भी वस्तु त्यागने की, इसको बोलते हैं वैराग्य। जैसे गोपियां तैयार थी, वो कृष्ण के लिए घर छोड़ना पड़े, छोड़ देंगे। देखिए कृष्ण हमको नहीं बोलते घर छोड़ो, प्रभुपाद ने नहीं बोला घर छोड़ के जंगल, लेकिन वो तत्परता कैसी होती है? अगर आज भगवान आए और बोले अपना घर छोड़ दो मेरी खातिर, क्या मैं रेडी हूं? क्या मेरे अंदर वो फीलिंग है? क्या मेरे अंदर वो तैयारी है? ये है प्रश्न। अगर आज भगवान आके बोले अपने सारे सोशल मीडिया अकाउंट डिलीट कर दो, नो मोर सोशल मीडिया, ओ ढाई लाख व्यू मेरे फॉलोअर्स हैं कृष्णा, कैसे छोड़ दो? हम कितने रेडी हैं ये करने के लिए? अगर भगवान बोले सबको छोड़ के संन्यास ले लो, वृंदावन चले जाओ, जंगल चले जाओ, yes I am ready Krishna, Krishna ने बोला करेंगे। वो रेडीनेस होना चाहिए। ये अंदर की भावना है, वो तैयारी जो होती है वो हमारे अंदर की फीलिंग होती है, हमारा समर्पण होता है। बेशक भगवान नहीं बोल रहे, प्रभुपाद ने अपनी शिक्षा में ऐसा नहीं सिखाया, लेकिन ऐसी परिस्थिति आई तो हम कितने तैयार हैं इसके लिए, राइट? ये है हमारी परीक्षा। सो, हमारा जो सच्चे भक्त होने का जो दावा है इन सब चीजों पर होता है। आरती कितने अच्छे से घुमाई ये तो एक अंग है, लेकिन आरती घुमाना केवल परिपूर्ण भक्ति नहीं है। आरती के साथ साथ हमारा मन घुमाना, कृष्ण की भावना के साथ हमारी भावना को मिलाना, राइट, वो है ये पैमाना। तो ये थे कुछ अनुकूल चीजें जो हमने चर्चा की। अब हम आएंगे प्रतिकूल चीजों के ऊपर, ठीक है। तीन प्रतिकूल चीजें जिनका हमें वर्जन करना चाहिए। अब इस प्रतिकूल में सबसे पहले आता है मिथ्याचार, नंबर वन।
मिथ्याचार। मिथ्याचार का मतलब होता है डुप्लिसिटस बिहेवियर। ये गीता में आता है 3.6 में, इस पे हम थोड़ा सा ध्यान देंगे। अध्याय तीन के छठे श्लोक में भगवान मिथ्याचारी के बारे में बताते हैं। तो मिथ्याचारी क्या है, कौन है? जो कर्मेंद्रियों को वश में तो करता है, किंतु जिसका मन इंद्रिय विषयों का चिंतन करता रहता है। ठीक है, अपनी इंद्रियों को वश में कर दिया लेकिन मन इंद्रिय तृप्ति में लगा हुआ है, इसको बोलते हैं मिथ्याचारी। ठीक है, अब भक्त के जीवन में क्या होता है? सामान्य तौर पर मिथ्याचारी किसे कहा जाता है? सामान्य तौर पर मिथ्याचारी होता है कि ऊपर से साधु बनेगा, अंदर से पूरा इंद्रिय तृप्ति के कार्य में लगा रहेगा। ठीक है, जैसे हम देखते हैं बहुत सारे बाबा लोग जेल में हैं या किसी भी कुछ कंट्रोवर्सी चल रही है, स्कैम चल रहा है, सो ऊपर से वो साधु बाबा हैं लेकिन अंदर से बहुत सारे षड्यंत्र, बहुत सारे you know क्या कहते हैं, दुराचार में लगे हैं, निषिद्धाचार में लगे हैं, वर्जित कार्यक्रम कार्यों में लगे हैं, इसको बोलते हैं मिथ्याचारी। अब एक भक्त कैसे मिथ्याचारी हो सकता है? ये तो अच्छा प्रश्न है। हम तो सेवा पूजा ही कर रहे हैं, हम तो कृष्ण भक्ति कर रहे हैं, माला भी कृष्ण ही कर रहे हैं, हम कुछ चार अवैध चार नियमों का नियामकों का पालन कर रहे हैं, करेक्ट, बुरी चीजों का वर्जन कर रहे हैं। लेकिन भक्त के अंदर भी ये भावना होती है, कच्चे भक्त मतलब जो साधक है उसके अंदर कैसे होती है भावना? प्रशंसा, स्तुति पाने की भावना, करेक्ट। एक अभी आती है विनम्रता से, मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। ये विनम्रता और प्रतिष्ठा, इसको बोले पूजा प्रतिष्ठा, ये सब चीजें। भक्ति में एक विनम्र भक्त को बहुत ऊंचे दर्जे से देखा जाता है। अगर कोई भक्त विनम्र है अपनी साधना में, अपनी भक्ति में, अपने कार्यों में, तो उसको बहुत ऊंचे दर्जे का भक्त, ओह कितना एडवांस डिवोटी है, कितना पहुंचा हुआ भक्त है, उसके आचरण में इतनी विनम्रता है, राइट। सो जब हम देखते हैं कि विनम्र भक्तों को बहुत ऊंचा माना जाता है, बहुत उन्नत भक्त माना जाता है, सो कभी-कभी लोग विनम्रता का ढोंग करते हैं, विनम्रता का प्रदर्शन करते हैं। हरे कृष्ण प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। ठीक है प्रभु जी, मैं बहुत तुच्छ व्यक्ति हूँ, मैं बहुत गया बीता व्यक्ति हूँ, मैं किसी लायक नहीं हूँ, मैं तो पापी हूँ और अधम से अधम, अधम से अधम हूँ, मैं तो गंदी नाले के कीड़े से भी गया बीता हूँ। अच्छा, आपको आत्म साक्षात्कार हो गया है, सब लोग आओ भाई, सुनो सुनो सुनो, ये बहुत तुच्छ भक्त है, ये गंदे नाले के कीड़े से भी गया बीता इंसान है। तुरंत बोला था प्रभु जी मेरी बदनामी कर दी, सबके सामने मेरी इंसल्ट कर दी। अभी आपने खुद बोला ना, करेक्ट, तो लोगों को पता चलने दीजिए कि आपका आत्मा साक्षात्कार हुआ है। फिर दूसरा, प्रभु जी मैं बहुत तुच्छ भक्त हूँ, गया बीता भक्त हूँ। अच्छा, ये लो पोछा, ये लो बाल्टी, शुरू हो जाओ, साल भर आपकी यही सेवा है, रोज मंदिर आओ, पूरा मंदिर को पोछा लगाओ, करेक्ट, गौशाला में जाओ, गोबर उठाओ, गायों को नहलाओ, बस ये आपकी सेवा है। बाकी सब आ जाओ इधर, लड्डू बांटो, गीता बांटो, आ जाओ, सत्संग प्रवचन करो, कीर्तन करो, इनको करना। इतना भेदभाव, करेक्ट, पूरी पॉलिटिक्स चल रही है यहाँ पे। अभी आपने बोला ना तुच्छ भक्त हूँ, गंदी नाले के कीड़े से भी गया बीता हूँ, करो, तो ये होता है प्रदर्शन। अब क्यों प्रदर्शन किया भक्ति का, विनम्रता का गंदा? जो ऐसा बोलता है ना, देखो कितना विनम्र है, अपने आप को कितना तुच्छ मानता है। राइट? सस्ती प्रशंसा बटोरने के लिए। प्रभु जी मैं बहुत गया बीता हूँ, दस लोग बोले आप कितने विनम्र हो। हाँ, आज का डायलॉग तो सक्सेसफुल हो गया, ठीक है, ये संडे तो मेरा अभी आराम से जाएगा, अब नेक्स्ट संडे फिर आएंगे मंदिर, फिर एक डायलॉग ढूंढ के लाएंगे। ये सस्ती प्रशंसा बटोरने का माध्यम है, इसको बोलते हैं मिथ्याचारी। ऊपर से दिखा रहे हैं प्रभु जी हम गए बीते हैं, अंदर से चलो तारीफ करो मेरी कोई, अरे सब इग्नोर कर रहे हैं मेरे को। फिर एक है ये विनम्रता दिखाना, दूसरा अपनी दीनता दिखाना। प्रभु जी बहुत कष्ट है जीवन में, मैं क्या बताऊं, भक्ति इतनी मुश्किल से हो रही है, ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है। अरे सहानुभूति, सहानुभूति चाहिए। ओह कोई बात नहीं, आप इतने संघर्ष में भी कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लगे रहिए, हमको आपसे प्रेरणा लेनी चाहिए, सभी भक्तों को आपसे प्रेरणा लेनी चाहिए, आपकी भक्ति देखकर, आपके कष्टों को देखकर। हाँ अब कष्ट वसूल हुए। फिर एक और होता है, क्या होता है, विनम्रता हो गई, सहानुभूति हो गई, विनम्रता का प्रदर्शन, फिर ऐसे दुख दर्द का प्रदर्शन, करेक्ट। उसके बाद एक और होता है अपनी साधना का प्रदर्शन, अपनी साधना या भक्ति के नियमों का प्रदर्शन। इसमें क्या करते हैं भक्त, क्लास खत्म हो गई, क्लास खत्म होने के बाद किसी को कोई प्रश्न है तो पूछिए। हाँ प्रभु जी एक प्रश्न है, बताइए क्या प्रश्न है आपका। प्रभु जी एक्चुअली मैं ना सुबह साढ़े तीन बजे उठ जाता हूँ, एकदम रोज बिना बिना मिस किए साढ़े तीन बजे उठ जाता हूँ। रात को कभी कभी लेट भी हो जाता है तो भी उठ जाता हूँ। उसके बाद उठ के नहा धो के पूरा रेडी होके मंगलारती करता हूँ फिर प्रभु जी, उसके बाद नरसिम्हा कीर्तन, तुलसी पूजा, उसके बाद फिर मैं सोलह माला करता हूँ। साढ़े सात के पहले मेरी सोलह माला हो जाती है। उसके बाद ही मैं कोई प्रसाद ग्रहण करता हूँ प्रभु जी, नहीं तो मैं खाता भी नहीं। अगर मेरी माला जब तक नहीं होगी मैं खाऊंगा भी नहीं, ठीक है। उसके बाद फिर मैं भोग लगाता हूँ, आरती करता हूँ, प्रसाद ग्रहण करता हूँ, फिर ऑफिस जाता हूँ प्रभु जी, तो ऐसा करता हूँ। अच्छा आपका प्रश्न क्या है, कठिनाई आ रही है आपको इसमें कुछ? नहीं प्रभु जी मेरा प्रश्न ये है, शुकदेव गोस्वामी की माता जी का नाम क्या था प्रभु जी? वो पूछने के लिए आपने ये स्टोरी क्यों बताई, क्यों बताई? अच्छा क्वेश्चन ना, क्यों बताई ये स्टोरी? क्लास में डेढ़ सौ लोग हैं, सब सुनेंगे और तारीफ करेंगे, वाह प्रभु जी आप कितना डिसिप्लिन्ड हो, कितने निष्ठा निष्ठावान हो साधना में, हम इंस्पायर हो गए। हाँ ये था मेरी एक महीने की साधना का फल, डेढ़ सौ लोगों की वाहवाही मिली। अब गोपियां क्या कर रही हैं? कृष्ण सुख हेतु, कृष्ण सुख हेतु, अपने स्वयं सुख हेतु नहीं, कृष्ण सुख हेतु करी प्रेम सेवना। हम बनना चाहते हैं आकर्षण के केंद्र बिंदु, इसको बोलते हैं मिथ्याचार। ऊपर से हम बोलते हैं हम भक्त हैं, अंदर से हम चाहते हैं कि लोग, भक्त मतलब मेरी नहीं कृष्ण की तारीफ।
करेक्ट, उसको बोलते हैं भक्त। लेकिन अंदर से हम कैसे हैं, मेरी तारीफ तो करो कोई, लोग सुन ही नहीं रहे हैं। मैं मैं तो अपनी कथा सुना रहा था, अपनी महिमा सुना रहा था, प्रभु जी ने बीच में काट दिया। अच्छे प्रभु जी नहीं है, दूसरे प्रभु जी अच्छे हैं, वो बोलने देते हैं, राइट। तो आप समझ में आ रहे हैं मिथ्याचार क्या है? हम ऊपर से दिखा रहे हैं भक्त, ऊपर से दिखा रहे हैं भक्त, लेकिन अंदर से हम पूरा, अंदर से हम पूरा लगे हुए हैं आत्मतृप्ति में। अब दूसरा एक और एग्जाम्पल देता हूं। हम कृष्ण के भक्त नहीं, प्रतिद्वंदी बन जाते हैं, कॉम्पिटिटर बन जाते हैं कृष्ण के। सो प्रतिद्वंदी क्या होता है? स्पेलिंग हाँ जैसे भी है, प्रतिद्वंदी है ना, कृष्ण के कॉम्पिटिटर। हम कृष्ण को, कृष्ण का उपयोग करते हैं, कृष्ण का इस्तेमाल करते हैं। कैसे करते हैं हम कृष्ण का इस्तेमाल? हम भोग लगाएंगे भगवान को, करेक्ट, हम कृष्ण को भोग लगाएंगे, उसका फोटो स्टेटस में डालेंगे, आज कृष्ण को रबड़ी अर्पण की, आज मेरे कान्हा को you know मालपुआ अर्पण किया। अब उसको पचास लोग देखेंगे, वाह वाह करेंगे, रिप्लाई करेंगे, वाह प्रभु जी आपकी भक्ति कितने अपरंपार है, वाह माता जी आप कितने अच्छे से भक्ति कर रही है, कितने अच्छे सेवा कर रही है, हम तो कुछ नहीं करते। हाँ, यही तो सुनना था। आपकी सेवा, आपके लड्डू गोपाल की या निताई गौरंग की, राधा माधव की जो आप सेवा करते हैं, ये आपका व्यक्तिगत संबंध है भगवान के साथ। इसको मार्केट में लाके लोगों के सामने इसका प्रदर्शन करके वाह वाह बटोरना, ये भक्त का लक्षण नहीं है, करेक्ट। नहीं प्रभु जी क्यों डाला आपने, क्यों डाला वो स्टेटस में? बस ऐसे डाल दे प्रभु जी, ऐसे तो कोई नहीं डालता ना, ऐसे तो कुछ भी कुछ भी डाल सकते, गीता का श्लोक डाल सकते थे, प्रभुपाद के कोट्स डाल सकते थे। हमको इसमें रस मिलता है कि लोग देखें, देखो मैं कितने अच्छे से भक्ति कर रहा हूँ। हमें अपनी भक्ति से इंद्रिय तृप्ति निकालनी है, भगवान के फोटो लगा लगा के, दिखा दिखा के लोगों को। हम भगवान का इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए। आपको भगवान का फोटो दिखाना, लोगों को दर्शन देना भगवान के, राधा माधव के फोटो आते हैं डेली दर्शन में, आप डालिए, करेक्ट। आप अपनी सेवा, जो सेवा आप कृष्ण को कर रहे हैं, कृष्ण सुख हेतु, कृष्ण सुख हेतु करे प्रेम सेवना, आप उसमें अपना सुख निचोड़ रहे हैं, ये भक्त नहीं है, ये सच्चा भक्त नहीं है। करेक्ट। तो हम इससे से कॉम्पिटिटर हो गए। क्या कॉम्पिटिटर हो गए? क्या प्रतिद्वंदी हो गए? थोड़ा आकर्षण कृष्ण की भी तरफ हो, थोड़ी तारीफ कृष्ण की भी करो, थोड़ी तारीफ मैं भी निचोड़ लूंगा अपने लिए, राइट। सो हम भक्त भगवान के सेवक होने की बजाय, भगवान के सेवक होने की बजाय भगवान के प्रतिद्वंदी हो गए। मेरे लिए तो तारीफ मिल ही नहीं रही, मेरे को भी तारीफ चाहिए। जैसे मंदिर आते हैं तो अच्छे से सज धज के आते हैं, अच्छी बात है, नो अच्छा दिखना है, डिसेंट नीट क्लीन दिखना है भक्त को। अंदर भावना क्या चल रही है? दस लोग तो पलट के देखे मुझे, करेक्ट? अगर पंद्रह मिनट कृष्ण की तरफ देख रहे हैं लोग, कृष्ण की तरफ आकर्षित हैं, पांच मिनट मेरी तरफ भी आकर्षित हो जाए। आकर्षण का केंद्र बिंदु तो केवल कृष्ण होते हैं। जब हम किसी भी तरह से अपनी साधना, अपने दुख दर्द सुना के, अपनी विनम्रता दिखा के, अपने सेवा का प्रदर्शन करके, अपने आप को इस तरह से सुंदर बना के, जो भी अपनी बातों से लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करने की भावना रखते हैं, हम कृष्ण के कॉम्पिटिटर बन गए। हम कृष्ण को चुनौती दे रहे हैं, आप आकर्षक हो तो मैं भी आकर्षक हूँ, लो मैं भी अपना निकाल के दिखाऊंगा आपको फैन फॉलोइंग। नहीं प्रभु जी हमारा इंटेंशन तो ऐसा नहीं था, फिर ऐसी हरकत कीजिए भी मत। अरे वो फीलिंग अंदर, वो फीलिंग जो है ना, मुझे भी आकर्षक बनना है, मुझे भी लोग प्रशंसा करें या लोग मुझे सहानुभूति दिखाए, किसी ना किसी तरह से आकर्षक बनना, ये सबसे बड़ा व्याधि, बीमारी है हमारी, राइट। इसको बोलते हैं मिथ्याचार। ऊपर से हम बोलते हैं हम कृष्ण को समर्पित हैं, लेकिन हम कृष्ण के फैंस को अपनी तरफ आकर्षित करना चाहते हैं, हम कृष्ण के अंशों को अपनी तरफ आकर्षित करना चाहते हैं। सो हम कैसे भक्त हुए फिर कृष्ण के, राइट। सो हमको पता नहीं होता है हमारे हाथ से ये हो रहा है, लेकिन उसके पीछे का पूरा जो आ, क्या कहते हैं मैटर है, सब्जेक्ट है, जो तत्व है, वो ये है। फिर कूटीनाटी, मिथ्याचार में तीसरा आता है कूटीनाटी। कूटीनाटी का मतलब होता है, कूटीनाटी का मतलब होता है दोहरापन, ऊपर से कुछ और होना और अंदर से कुछ और होना, ठीक है। ऊपर से कुछ और प्रदर्शन करना, अंदर से कुछ और प्रदर्शन करना, इसको बोलते हैं दोहरापन, राइट। जैसे हम लोगों को भी ना, अरे आप कितने अच्छे हैं, so nice, so inspiring to meet you, और अंदर से ओह अच्छा हुआ जान छूटी इससे, आ गया था पकाने के लिए, आ गया था परेशान करने के लिए। ऐसे ही वैष्णव के साथ, अन्य भक्तों के साथ, अन्य जीवों के साथ हमें कूटी नाटी नहीं रखनी चाहिए, करेक्ट। सो ये है सब मिथ्याचार, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, वैष्णव अपराध और जीव अपराध। हम जीवों के प्रति कैसे अपराध कर सकते हैं या हो सकता है हमारे हाथ से, ठीक है। एक आपको एग्जाम्पल देता हूं। सबसे पहले ये 11.55 में आता है निर्वैरह, पढ़ा होगा आपने, गीता का सार है 11.55। इसको मैं सिर्फ एक सिंपल एग्जाम्पल से समझाऊंगा कि ये निर्वैरह क्या होता है, एक सिंपल एग्जाम्पल से। ये कितना खतरनाक है, एक भक्त को कितना निर्वैरा होना चाहिए। और हम किसी को पसंद नहीं करते, इससे हमारे, हम कृष्ण को तो पसंद करते हैं ना, हमारी भक्ति में क्या फर्क पड़ा। I don't like somebody, not like, I like Krishna, finally एक तो भक्ति तो कृष्ण के साथ है ना, दूसरों के साथ थोड़ी है। नहीं, आप सुनिए ये प्रसंग सुनिए भागवतम से। एक बालक ध्रुव था, छोटा सा 5 साल का बालक, उसको अपने पिताजी की गोदी में बैठना था, लेकिन उसकी सौतेली माँ ने मना कर दिया और उसको बहुत डांटा, तुमने मेरे गर्भ से जन्म नहीं लिया है, तुम मेरे पुत्र नहीं हो, मतलब मेरे संतान नहीं हो।
करेक्ट, तुमको कोई अधिकार नहीं है, निकल जाओ यहाँ से। ऐसे करके उसका अपमान किया बहुत बुरी तरह से। मायूस ध्रुव पे चला गया, फिर जंगल गए, तपस्या की बालक ध्रुव ने, फिर उसको भगवान का साक्षात्कार हो गया। करेक्ट, नटशेल में स्टोरी बता रहा हूँ। फिर भगवान का साक्षात्कार हो गया, भगवान ने ध्रुव लोक दे दिया, उनको वहां का राजा बना दिया, इस तरह से। अब स्टोरी यहाँ खत्म नहीं होती है, इसके आगे क्या हुआ, सौतेली माँ ने अपमान किया। सौतेला भाई था, उसका नाम था उत्तम, जो राजा की गोदी पे बैठा था, ठीक है। वो एक दिन जंगल गया, शिकार करते करते यक्षों के साथ युद्ध हुआ, यक्षों ने उसको मार दिया। अब जैसे संतान की मृत्यु हो गई, माता सुरुचि सौतेली माँ, उनका दिल टूट गया, एकदम पागल हो गई संतान के पुत्र के वियोग में, पूरा एकदम अपना मानसिक संतुलन खो बैठी। एक दिन वो वो संतान को ढूंढने, पुत्र को ढूंढने जंगल गई, वहां की अग्नि में मर गई। तो प्रभुपाद बताते हैं, भगवान ने इन दोनों से बदला लिया ध्रुव के अपमान का। ध्रुव शुद्ध भक्त हैं, ध्रुव महाराज शुद्ध भक्त हैं, इन्होंने उनका अपमान किया था, भगवान ने बदला लिया इस तरह से उनको बेमौत मार के। अब प्रश्न आता है, अपमान किया था तब तो ध्रुव एक साधारण सा राजमहल का बालक था, राजकुमार था, वो भक्त तो बाद में बना ना। उन्होंने एक बालक का अपमान किया, भक्त का नहीं। भक्त बनने के बाद अपमान करते हैं तो अलग चीज होती, भक्त बनने के पहले साधारण बालक था, हंसता खेलता ऐसे ही, you know, राजमहल का बालक है, उसका अपमान किया, राजकुमार है। भगवान ने फिर भी सीरियस लिया, मेरे शुद्ध भक्त का अपमान किया था उसके बचपन में, अब बदला लूंगा। तो हमको शिक्षा क्या मिलती है, आज हम किसी को भी निर, हम वेरी वेरी हो जाते हैं। वेरी का मतलब है शत्रु, I hate, I don't like somebody, मुझे कोई पसंद नहीं है। तो हम कुछ भी करते हैं, दुराचार करते हैं, दुर्व्यवहार करते हैं, या बुरा भला बोल देते हैं, या मन में ऐसे बुरी भावना रखते हैं उनके प्रति। कल को भक्त बना और भगवान ने इतनी गंभीरता से लिया ना, करेक्ट, हमारी भक्ति डगमगा जाएगी। क्यों? हम अपने नजरिए से सोच रहे हैं। वो माता सुरुचि क्या, सुरुचि क्या सोच रही है, अरे बालक है नन्ना सा, चलो हटाओ इसको। आपके लिए वो छोटा सा बालक है, आपके जन्म, आपसे जन्म नहीं लिया तो आपको तुच्छ लगता है, आप उसको हटा रहे हो, ये आप सोच रहे हो। करेक्ट। कृष्ण क्या सोच रहे हैं, मेरा भक्त है, संभाल के रहो, मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा थोड़ी सी भी क्या कहते हैं बदतमीजी उसके साथ। हमको कृष्ण के नजरिए से सोचना है, तब हम सुरक्षित रहेंगे, समझे? सो बालक का जब अपमान हुआ वो भक्त नहीं था, लेकिन बाद में भक्त बना, भगवान ने बदला लिया। बालक था तो क्या हुआ, तुमको किसने अधिकार दिया उसका अपमान करने का? किसने अधिकार दिया तुमको इस तरह से दुर्व्यवहार करने का उसके साथ? मेरा मेरा अंश है वो, मेरा संतान है, मेरा पुत्र है वो, you have no right. इसको बोलते हैं कृष्ण भावना भावित होना। सो भगवान बोलते हैं निर्वैरा सर्वभूतेषु। कल वो कोई भक्त बन गया, नहीं बना और फिर भी भगवान को पसंद है, मेरा बच्चा है वो, मैं अपने तरह से पसंद करूं उसको, who are you to decide मैं पसंद करूं या ना करूं।
भगवान को कोई भी पसंद आ सकता है, और भगवान को हर जीव पसंद है, इसलिए परमात्मा के रूप में भगवान हर एक के दिल में बैठे हुए हैं। अगर भगवान इसके दिल में परमात्मा के जैसे बैठे हैं, मतलब भगवान को ये पसंद है, तो मैं कौन होता हूं इसके साथ वैरी भाव रखने के लिए? ये अलर्टनेस होनी चाहिए, सिर्फ वैष्णव के प्रति नहीं, हर जीव के प्रति, अगर अपनी भक्ति बचानी है तो। दूसरा पॉइंट नेक्स्ट, अपैशुनम। ठीक है, अपैशुनम क्या होता है? ये आता है सोलहवें अध्याय में, शॉर्ट में डिस्कस करेंगे, ये भी ये भी अपने आप में एक बहुत विस्तृत विषय है। अपैशुनम मतलब दूसरों की बुराई करना, छिद्रान्वेषण बोलते हैं इसको, बुराई करना। ये आता है सोलहवें अध्याय के तीसरे श्लोक में। अभी बुराई कैसे होती है? दो तीन लोगों का गैंग बन जाता है। बुराई करने के लिए आप अकेले नहीं कर सकते, आपको एक ग्रुप चाहिए। कौवे होते हैं ना, कौवे, कौवे हमेशा गंदगी ढूंढते हैं। मक्खी होती है ना, एक होती है मधुमक्खी, मधुमक्खी हमेशा अच्छी जगह जाती है, पराग फूल के अंदर से है ना शहद निकालती है, नेक्टर निकालती है। मक्खी जो है गंदगी में जाती है, कचरे में, कूड़े करकट में, you know सब गोबर में, इन सब जगहों पे जाती है मक्खी। तो एक गैंग होता है मक्खियों का जो आपस में बैठ के ये सब बुराई करते हैं। अब बुराई क्या करेंगे? सिंपल सिंपल चीज, एक एग्जाम्पल देता हूँ आपको समझने के लिए। ऐसे भी सब मंदिर आए, फेस्टिवल था, सेवा की सबने, अब सब लोग प्रसाद ले रहे हैं। अब प्रसाद ले रहे हैं, उधर लिखा एक गुलाब जामुन मिलेगा सबको, सब लाइन से आ रहे हैं अपनी प्लेट लेके, सर्विंग टीम जो है जो परोस रहे हैं एक एक गुलाब जामुन सबको डाल दिया। अब किसी भक्त के मन में थोड़ा सा you know वो है, मीठा खाने के लिए ज्यादा जिज्ञासा है, ज्यादा आतुरता है, उसने घूम के जाके पीछे से एक और गुलाब जामुन ले लिया। अब सबकी नजर उसकी प्लेट में, ओ देखो उसने भ्रष्टाचार किया है, एक के बदले दो गुलाब जामुन ले लिए हैं, तो कोई मंदिर का डिसिप्लिन फॉलो नहीं करता है, यहाँ पे सब ऐसे ही चलता है। आप अपनी प्लेट में देख के अपना खाओ ना, वो आपकी प्लेट से चुरा के खा रहा है, उसको भगवान कृष्ण खिला रहे हैं, आप कौन होते हो उस पर आपत्ति जताने वाले? आप भगवान से बड़े हो, अपने आप को भगवान से ज्यादा होशियार समझते हो, आपको इतना बुरा लग रहा है, जाके मैनेजमेंट को रिपोर्ट कर दो, ऐसा हुआ है प्रभु जी, हमारा दिल तो दहल रहा है, आग लग रही है अंदर दूसरा गुलाब जामुन देख के दूसरे की थाली में। अरे भगवान कृष्ण खिला रहे हैं उसको, वो आपका नहीं खा रहा है, भगवान कृष्ण खिला रहे हैं उसको। आपकी थाली में है ना, वो भी भगवान कृष्ण खिला रहे हैं आपको। आप अपनी कमाई का भी खाओगे ना घर जाके, वो भी भगवान कृष्ण खिला रहे हैं आपको। करेक्ट, हर एक को भगवान कृष्ण खिलाते हैं। ठीक है, नियम है, मंदिर का डिसिप्लिन है, वो फॉलो होना चाहिए। अब नहीं हुआ, रिपोर्ट कर दो, इतना बुरा लग रहा है तो। लेकिन आइडियल सिचुएशन क्या है? अपैशुनम, अपनी थाली में देखो, चुपचाप अपना खाओ। इसको बोलते हैं संतुष्ट भक्त। दूसरे ने ये कर दिया, वो कर दिया, वो ऐसा नहीं करता, वो वैसा नहीं करता, प्रभु जी ये ऐसा बोलते हैं, ऐसा बोलते हैं। आप अपनी भक्ति देखो, करेक्ट? अपनी भक्ति को इंप्रूव करने के ऊपर फोकस करो। क्या आज आप सारी आकांक्षाओं से, सारी चिंताओं से, सारी व्याधियों से मुक्त हैं? न शोचती, न कांक्षति, न भयति, कुछ भी नहीं है, है ना? तो सुधारो इसको। आप लोगों अपनी भक्ति इंप्रूव करने के लिए इसने ऐसा क्यों कहा, उसने ऐसा क्यों किया, इन सब चीजों में टाइम वेस्ट करना ये है कि हम सच्चे भक्त नहीं हैं। हम अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए आए हैं, मजा करने के लिए आए हैं। चलो इस संडे तो अच्छा हो गया, अच्छी संगत बैठी, अच्छी बुराइयां कर दी हमने लोगों को पकड़ पकड़ के, नेक्स्ट संडे फिर मिलेंगे नए लोगों के लिस्ट के साथ। ये है हमारा भाव, ये है हमारा मुद्दा, है ना? तो ये अपराध है हमारे हाथ से। भगवान बोल रहे हैं मैं खिला रहा हूं ना, उसकी थाली में मैंने परोसा है, मैंने दिलवाया उसको दो गुलाब जामुन, तुम कौन होते हो होशियारी दिखाने वाले? अरे कोई बहुत you know अपनी तरह से लाइफ एंजॉय करता है, जलते हैं लोग, हो क्यों? भगवान ने दिया है उसे। अपनी भक्ति पर फोकस करो। Third point, will quickly finish. किसी को कष्ट नहीं पहुंचाता तो भक्त को ये ये कहाँ आता है? ये बारहवें अध्याय के पंद्रहवें श्लोक में आता है। भक्त को इतना सावधान रहना है, इतना इतना संवेदनशील रहना है कि उसके कार्यों से किसी को कष्ट ना पहुंचे। कभी-कभी हमारे प्रीचिंग वर्क में, हमारी सेवा में ऐसा हो सकता है कि किसी को बुरा लगे, लेकिन हमारे व्यवहार में, हमारे दैनिक आचरण में हमें हमेशा संवेदनशील रहना है, अटेंटिव रहना है, केयरफुल रहना है, हमारे हाथ से किसी को कष्ट ना पहुंचे। से अर्जुन अब युद्ध कर रहे हैं, युद्ध में तीर मार रहे हैं, अर्जुन सोच रहे हैं भक्त के हाथ से किसी को कष्ट नहीं पहुंचना चाहिए, मेरे तीर से तो दर्द होगा ना पितामह को, मारू या नहीं? वो भगवान की सेवा है। उसमें फिर से बता रहा हूं, वो भगवान की सेवा है, भगवान के आदेश पर है, वो करना है। हमारे व्यवहारिक जीवन में बोल रहा हूं, हमें सावधान रहना है, मेरी हरकतों से, मेरे बोलने से, मेरे करने से कष्ट ना हो, कोई डिस्टर्ब ना हो। एग्जाम्पल दूं, मंदिर में संकीर्तन चल रहा है, सब लोग संकीर्तन कर रहे हैं, लीड सिंगर है एक प्रभु जी गा रहे हैं, सब लोग उनके पीछे पीछे उसी सुर में गा रहे हैं। अब वहां पर एक थोड़े महारथी से भक्त होंगे जो अलग से सुर में गाएंगे, सब लोग एक सुर में मिला के गा रहे हैं, वो अलग सुर में गाएंगे। क्यों? ये मेरी फीलिंग है, ये मेरी भावना है। गोपियों ने क्या किया? कृष्ण सुख हेतु हम सब भगवान को आनंद देने के लिए एक सुर में कीर्तन गा रहे हैं, आप बीच में अलग ही सुर में जाके सबको डिस्टर्ब कर रहे हैं और बोल रहे हैं मेरी भावना है, मेरी फीलिंग है। राइट? तो ये एक्चुअली ये कोई भक्ति में भावना नहीं है। भक्ति में भावना क्या है? सब लोग मिलकर एक सुर में भगवान को एक सेवा अर्पण कर रहे हैं, मैं उस सेवा में अपना योगदान करूं, ना कि उस सेवा को अपनी भावना से, अपनी फीलिंग से डिस्टर्ब करूं। राइट? तो ये सब संवेदनशीलता होती है हमारी भक्ति की। राइट? अब आते हैं तीसरे लास्ट मुद्दे पर, जो है भक्ति के विनाशक।
भक्ति के विनाशक। ये उपदेशामृत में श्रील रूप गोस्वामी बताते हैं भक्ति के विनाशक क्या होते हैं। ठीक है, उन्होंने छह की लिस्ट दी है, हम उसमें से तीन की अभी चर्चा करेंगे। एक है अत्याहार। ये अत्याहार क्या होता है? अत्याहार का मतलब होता है आवश्यकता से अधिक खाना या आवश्यकता से अधिक संग्रह करना। ठीक है, जितनी आवश्यकता है उतना खाना है, उससे ज्यादा खाए तो क्या होता है प्रभु जी, उससे ज्यादा खाए तो प्रसाद ही तो खा रहे हैं ना। नहीं, गीता में लिखा है युक्ताहार विहारस्य, हमें अनुकूल खाना है, करेक्ट, अनुकूल सोना है और अनुकूल व्यवहार करना है। जो आवश्यकता से अधिक खाता है, मैं आपको बताता हूँ, हे अर्जुन, जो अधिक खाता है या बहुत कम खाता है, जो अधिक सोता है, सॉरी, अथवा पर्याप्त नहीं सोता, उसके योगी बनने की कोई संभावना नहीं है। तो अगर हम आवश्यकता से अधिक खाएंगे, आवश्यकता से अधिक संग्रह करेंगे, ये भी ले लो वो भी ले लो, ऐसे लोग होते हैं, उनके तीस दिन के लिए तीस फुटवेयर होते हैं। पहली तारीख को ये वाले जूते पहनेंगे, दूसरी तारीख को ये वाले सैंडल पहनेंगे, तीसरी तारीख को ये वाले चप्पल पहनेंगे, चौथी तारीख को, you know, उनको संतुष्ट नहीं है। अगर पचास सौ जोड़ी कपड़े हैं तो भी संतुष्ट नहीं है। अगर छोटी कार है तो संतुष्ट नहीं, बड़ी कार चाहिए, बड़ी कार से और बड़ी कार चाहिए, फिर हेलीकॉप्टर चाहिए, फिर अपना प्राइवेट जेट चाहिए। अत्याहार, संग्रह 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 संग्रह। भक्ति रुकेगी नहीं, विनाशक है, बंद हो जाएगी हमारी। ओ अभी थोड़ी कम चले, नहीं, बंद हो जाएगी। षड्भिर भक्ति विनश्यति, करेक्ट, भक्ति के विनाशक है ये। फिर सेकंड, अत्याहार के बाद आता है प्रजल्प। प्रजल्प का मतलब होता है, प्रजल्प का मतलब क्या होता है? व्यर्थ की बातें करना। सत्रहवें अध्याय में आपको मिलेगा ये ऑस्टेरिटी ऑफ स्पीच है ना, वाणी, वाणी की तपस्या में प्रभुपाद बताते हैं प्रजल्प यानी व्यर्थ की बातें करना, वो बातें करना जो कृष्ण से संबंधित नहीं है। और बातें तो कभी-कभी करनी पड़ती है, जैसे ऑफिस में आप कलीग्स के साथ हैं, सारे लोग भक्त नहीं होंगे, तो उनके साथ आपको कुछ बा-, बातें करनी पड़ेंगी, करेक्ट, काम की बातें करनी पड़ेंगी, इधर उधर की दुनियादारी की बातें भी करनी पड़ेंगी। आप ऑफिस में है, बिजनेस में आपके जो भी क्लाइंट्स हैं, कस्टमर्स हैं, सप्लायर्स हैं, या घर परिवार में रिश्तेदार आ जाते हैं कभी-कभी मिलने, तो ये सब बातें करनी पड़ती है। कुछ मजबूरी होती है कि कभी-कभी भौतिक विषयों पर बातें करनी पड़ती हैं, लेकिन उनमें रस लेना, कर ऐसी बातें करने का मौका ढूंढते रहना। और तीसरा, जब ये बातें हो रही हैं अपने आप को उससे बाहर निकलने का प्रयास नहीं करना। अरे ये लोग तो संसारी बातों में लग गए, कैसे यहाँ से निकलूं, अच्छा जी थैंक यू, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके, चलिए फिर मिलते हैं। करेक्ट, कभी भी आपको कोई कन्वर्सेशन क्लोज करना है ना, जी अच्छा बहुत अच्छा था जी, थैंक यू सो मच, चलिए फिर मिलते हैं। फिर मिलते हैं मतलब अब मुझे और बात नहीं करनी, मुझे यहाँ से निकलना है।
Got it? तो हमारा ये प्रयास कि प्रजल्प चल रहा है मेरे सामने, ग्राम में कथा चल रही है मेरे सामने, इसमें से कैसे बाहर निकलूं, ये प्रयास होना चाहिए। ओ अब तो मजबूरी, अब तो बैठना पड़ेगा, तो चलो कर लो, हम भी दो बातें सुना देते हैं, मजा आता है। बाद में बोल देंगे मजबूरी थी प्रभु जी, रिश्तेदार आ गए थे, ऑफिस के कलीग थे। तो आप समझे, हमारी लगन, हमारी भक्ति की परीक्षा क्या है, हम इस प्रजल्प से कितना जल्दी, कितना तीव्रता से बाहर निकलना चाहते हैं। आप लोग करते रहो, मुझे नहीं रहना है आप, राइट। वो वो भाव हमारा, वो है ये परीक्षा। तीसरा आता है, प्रजल्प के बाद आता है जनसंग। ये बहुत बहुत खतरनाक है। जनसंग का मतलब क्या होता है? अभक्त का संग, ठीक है, अभक्तों का संग, इनको बोल, इसको बोलते हैं जनसंग। अब अभक्तों का संग तो अनअवॉइडेबल है, सबका एक क्वेश्चन आएगा, प्रभु जी घर में, परिवार में, ऑफिस में, बिजनेस में, you know social circle में मिलना ही पड़ता है, सब अभक्त ही अभक्त है, मुश्किल से एक दो कोई भक्त होगा बाई चांस। अभक्तों से मिलने की मनाही नहीं है। आप प्रीचिंग करेंगे, बुक डिस्ट्रीब्यूशन के लिए जाएंगे, अभक्त ही अभक्त मिलेंगे, करेक्ट। मंदिर आएंगे, मंदिर में आप देखिए, आप काउंटर पर खड़े रहिए, हरिनाम मंडप पे खड़े रहिए, लोगों को बोलिए हरिनाम करो, हर एक अभक्त ही निकलेगा वहां पे। आप किसी को गीता देंगे, गीता लेके जाइए, गीता जयंती का महीना है, अभक्ति होंगे। सो अभक्तों का संग अवॉइड नहीं किया जा सकता। संग का मतलब समझना है, संग का मतलब है प्रभावित होना, संग करना मतलब प्रभावित होना, राइट। जैसे कमल का पत्ता है वो जल में रहता है, कमल का पत्ता जब जल में है उसके ऊपर जल चढ़ता है, कितनी बार लहरें आती हैं तो पानी ऊपर आता है नीचे जाता है, वो कभी भीगता नहीं है। पानी में रहकर भी वो सूखा रहता है, जल का उसके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। आप मैंगो मैंगो आम का पत्ता डालिए पानी में, तीन दिन रखिए, वो गल जाएगा, सड़ जाएगा। जल का उसके ऊपर प्रभाव हो गया, उसकी शुद्धता, उसकी जो पवित्रता थी वो चली गई, अब वो गल गल गया, पूरा सड़ गया। अभक्त का संग मतलब हम अभक्तों से मिलते हैं, उनकी बातों से प्रभावित हो जाते हैं, इसको बोलते हैं अभक्त का संग। हमारी जो शुद्ध चेतना है वो सड़ जाती है, कृष्ण भावना भावित चेतना सड़ जाती है। कैसे? बोलेगा ओ आपके लाइफ में इतना प्रॉब्लम है, ठीक नहीं हो रहा, मैं आपको एक ऐसा अनुष्ठान बताता हूँ, आप ये वाला व्रत करो, पीली वस्तु दान दो, पीली वस्तु खाओ दिन में, पीले कपड़े पहनो, ठीक हो जाएगा। बस उसने आपके मन को भ्रष्ट कर दिया, आपने स्वीकार कर लिया मतलब भ्रष्ट हो गए, सड़ा दिया आपके मन को। जो शुद्ध कृष्ण भक्ति थी वो अब डाइल्यूट हो गई। फिर कोई आएगा, मैं स्कीम लेके आया हूँ, ऐसी जगह इन्वेस्ट कर दो, ये कर दो, वो कर दो, इन्फ्लुएंस हो गए ना। ऐसे कोई भी, पता है क्या हुआ, इसने ऐसा ऐसा कर दिया था ना, ऐसा ऐसा हो गया, गॉसिप, ओ मन विचलित हो गया। जैसे ही हमारे मन से कृष्ण हटके संसारी वस्तु आ जाती है, मतलब हमने कहीं ना कहीं संग कर लिया। अभक्त सिर्फ लोग नहीं होते, अभक्त सोशल मीडिया होता है, अभक्त सड़क के किनारे लगे बड़े बड़े होर्डिंग्स होते हैं, न्यूज़पेपर होता है, ये सब हमको संग करते हैं, हमारे मन को डिस्टर्ब करते हैं। कृष्ण को हटा के माया अलग अलग चीजें भरती हैं, हमको इन सबसे, इन सब के प्रभाव से बचना है।
तो अब पता चलता है हमारे मन में चल क्या रहा है। हम, प्रश्न क्या था, हम वास्तव में कितने सच्चे भक्त हैं? इसका आंसर क्या है, हम उतने सच्चे भक्त हैं जितना हमारे मन में, हमारे सच्चे भक्त होने की परीक्षा क्या है, हमारे मन में कितने हमने कृष्ण को अनुकूल भाव से बसा के रखा है। ठीक है, अनुकूल भाव से कृष्ण को बसा कर रखना, ये हमारी भक्ति की असली परीक्षा है। सो, कभी-कभी हम ऐसे लोग पूछते भी हैं, बोलते भी हैं, हम सब तो कर रहे हैं प्रभु जी, हम आरती कर रहे हैं, हम रीडिंग कर रहे हैं, जप कर रहे हैं, भोग लगा कर ही खाते हैं, प्रसाद ही खाते हैं, करेक्ट, लोगों से ज्यादा मिलते मिलते भी नहीं हैं, फिर क्यों हमको भक्ति में रस नहीं आ रहा, आनंद नहीं आ रहा? हमने प्रोसीजर, आरती घुमाई, माला घुमाई, करेक्ट, गीता के पन्ने घुमाए, मन को नहीं घुमाया। हमने विधि विधान सारे किए, लेकिन उनका उद्देश्य क्या है विधि विधानों का? मन को परिवर्तित करना। ये सारी चीजें अपनी परख में लीजिए, परीक्षा कीजिए, मेरा मन कितना कृष्ण में लगता है, मैं कितना लोगों से गॉसिप कम करता हूँ, करेक्ट, मैं कितना रेडी हूँ सेक्रीफाइस करने के लिए, कैसे बढ़ाऊं अपने आप में वो फीलिंग कैसे लाऊं, मैं कितना आसक्त हूँ भौतिक विषयों से, भौतिक लोगों से। ये हमारी भक्ति की परीक्षा है। तब हमें पता चलेगा हम वास्तव में कितने सच्चे भक्त हैं, right. So will stop here. ग्रंथ श्रीमद् भगवद गीता की जय, श्री प्रभुपाद की जय। हरे कृष्णा।